के वीडियो में हम सीखेंगे और जानेंगे। ये देखिए, ये मेरा छः ठो स्विच है और एक मेरा ये पावर सॉकेट है। ये थोड़ा बढ़िया कंपनी का है, जैसे यहाँ चलने वाला विशाल राठी और M G U N I, ये सब कंपनी यहाँ नेपाल में ज़्यादा चलता है, जिसका ये मेटल बॉडी दिया हुआ है। इसका कनेक्शन हम छः ठो स्विच और एक सॉकेट, इसका कनेक्शन आज हम जानेंगे। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ये छः ठो स्विच है तो छः ठो स्विच को एक टर्मिनल को आपको डायरेक्ट जोड़ देना होगा। जैसे देखिए छः ठो स्विच में आपको एक स्विच में दो ठो टर्मिनल दिया है, ऊपर या नीचे कहीं भी एक आप डायरेक्ट यहाँ से लीजिएगा और यहाँ तक जोड़ दीजिएगा। वाले टर्मिनल को हम जोड़कर फिर देखते हैं। देखिए इसके हिसाब से आप तार छील कर यहाँ से यहाँ जोड़ दीजिएगा, फिर यही तार कटिंग कर कर यहाँ जोड़ दीजिएगा। चलिए पहले हम इसमें जोड़ लेते हैं। देखिए हमने ये तार छील कर यहाँ से लेकर यहाँ तक जोड़ दिया, फिर इस तार को यहीं से नापेंगे और इसके साइज में काट लेंगे यहाँ से। देखिए हमने काट दिए, काटने के बाद में फिर यहाँ से नाप कर यहाँ तक छील कर कस देंगे। अब चलिए छील कर कस कर देखते हैं। देखिए हमने ये पूरे स्विच को एक साथ में यहाँ से तार लेकर यहाँ तक जोड़ दिया। जोड़ने के बाद में ये मेरा स्विच का वायरिंग कंप्लीट है। उसके बाद ये आपका रह गया सॉकेट। तो सॉकेट में आपको देखिए यहाँ पर एल लिखा है, यहाँ पर एन लिखा है, यहाँ पर ई लिखा हुआ है। तो ई का मतलब हो गया आपको अर्थिंग यहाँ पर जोड़ना है, न्यूट्रल यहाँ पर जोड़ना है और फेज यहाँ पर जोड़ना है। तो जैसे ये स्विच आकार आपको डायरेक्ट रखना है तो यहाँ से तार निकाल कर जो जोड़े हैं डायरेक्ट यहाँ स्विच को, उसमें से तार निकाल कर यहाँ कस दीजिएगा, और नहीं डायरेक्ट नहीं रखना है तो यहाँ से एक तार निकाल कर इसमें कस दीजिएगा। हमको डायरेक्ट नहीं रखना है, स्विच से रखना है। तो इसको इसमें से ऊपरे वाले टर्मिनल में से नीचे तो हम डायरेक्ट मिला दिए हैं, ऊपर वाले टर्मिनल में से एक तार निकाल कर इसमें जोड़ देंगे। अब चलिए जोड़कर देखते हैं।
देखिए यहाँ से हमने एक तार निकालकर यहाँ जोड़ दिया। अब जोड़ने के बाद में जैसे अब देखिए होल्डर में दो ठो तार रहता है, तो एक तार को आप जिस स्विच से जलाना चाहते हैं उस स्विच में एक तार को कस दीजिए। अब चलिए हम होल्डर को एक तार को इसमें कसते हैं, फिर दूसरा होल्डर कस कर देखेंगे। देखिए एक होल्डर के हमने तार लेकर एक तार यहाँ कस दिए हैं और एक तार इसी तरह अभी न्यूट्रल के लिए छोड़े हुए हैं। फिर दूसरा होल्डर का आप लेकर एक तार यहाँ इस वाले में कसते हैं। देखिए दूसरा बल्ब भी हमने कस दिए हैं, होल्डर का तार एक और एक इसी तरह छोड़ दिया है। तीसरा भी अब यहाँ हम कसेंगे इसमें और चौथा यहाँ पर। चलिए अब तीसरा फिर कस कर देखते हैं। देखिए तीसरा भी होल्डर का तार हमने इसमें कस दिए हैं, एक तार इसी तरह छोड़ दिया है। फिर चौथा कसेंगे इसी तरह। देखिए चौथा भी होल्डर हमने कस कर यहाँ एक तार छोड़ दिया है, एक तार स्विच में कस दिए और एक तार छोड़ दिए। अब क्या करना होगा, जितना होल्डर का एक तार छूटा है आपको सभी होल्डर को एक साथ में जोड़ लेना होगा। अब चलिए जोड़कर फिर देखते हैं। देखिए जो होल्डर का एक तार बचा हुआ था डायरेक्ट हमने यहाँ मिला दिया। अब क्या करना होगा, आपको न्यूट्रल इसमें लाकर जोड़कर एक न्यूट्रल यहाँ आपको जो ये सॉकेट है इसके लिए न्यूट्रल निकाल कर इसमें कस देना होगा और एक न्यूट्रल इसमें मिला देना होगा। अब चलिए मिलाकर देखते हैं। देखिए ये मेरा न्यूट्रल का तार है और ये मेरा फेज का तार है। तो फेज स्विच में कहीं भी कस देंगे और न्यूट्रल को यहाँ बोले हैं, यहाँ से एक मिलाकर और एक तार ये रखे हैं, दोनों को एक साथ में यहाँ पर मिला देंगे और मिलाने के बाद में इस पे टेप लगा देंगे और एक तार जो मेरा निकला है वो आपको तार को यहाँ पर कस देना होगा, इस सॉकेट में एक तार कस देना होगा। अब चलिए कस कर फिर देखते हैं। देखिए ये मेरा न्यूट्रल का तार यहाँ ले आकर कस दिया है और न्यूट्रल का तार एक बल्ब होल्डर का पूरे लेकर यहाँ जोड़कर टेप लगा दिया है। अब लगाने के बाद में बच गया मेरा फेज का तार। फेज का तार आपको यहाँ पर कहीं भी नीचे जो स्विच का जोड़े हैं भाग उसमें कस दीजिएगा। चलिए हम यहाँ पर कस देते हैं इसको।
देखिए इसमें हमने लाइट चालू कर दी है। चालू करने के बाद में अगर मेरे पास अर्थिंग रहता तो इसमें कस देते, अर्थिंग नहीं है मेरे पास तो इसी तरह छोड़ दिए हैं। अब मैं मैं इसमें लाइट चालू कर दिए हैं। देखिए ये लाइट चालू है। अब जैसे बोर्ड को पलटेंगे और स्विच सब ऑन करेंगे मेरा बल्ब ये काम करने लगेगा। देखिए ये आपको जलता दिखाई दे रहा है। फिर बंद किए तो दूसरा जला, फिर देखिए तीसरा में अभी बल्ब नहीं है, चौथा में बल्ब है तो देखिए चौथा जला, पांच में बल्ब नहीं जोड़े हैं तो इसी तरह है। इसी तरह इस बोर्ड का कनेक्शन किया जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।